हलो फ्रेंट्स आज सीखेंगे हम ओल्ड साडी से कुर्टी बनाना जिसके लिए हमने इस साडी लिया है और यह हमने अस्तर लिया है यह प्लाजो और कुर्टी के लिया हमने टोटल पांच मीटर अस्तर लिया है और यह जो हमारी साडी है यह हमारी पूरी साडी है और यह इस से फोल्ड कर लिया है तो यह चार तह में है असतर हमारा और बंदवारी साइड मेरी साइड है सबसे पहले लंबाई देखेंगे जैसे कि 40 की तैयार होगी तो हम 42 इंच ले लेंगे और पहले हमारा जो उपर चोड़ाई में हमने ब्रेश्ट से 2 इंच जादर ले लेना है ऐसे और अपनी ब्रेश्ट का चौथा हिस्सा और उसमें 2 इंच जादर ले लेंगे हम मार्जन के लिए तो यहां से हम टोटल साड़े ग्यारा इंच कपड़ा ले रहे हैं और यहां से अब 8 इंच नीचे हम कमर के लिए निसान लगा लेंगे और हिप का और ब्रेश्ट का बराबर ही रहता है तो हिप को में आप अगर ज़्यादा लॉंग पहनते हैं तो 14 पर ले सकते हैं लेकिन मैं 13 इंच पे लोंगी अपने हिप और यहां से इसको हम ऐसे सीधा कर लेंगे इन तीन निसान लगते हैं टोटर इसमें हिप का ब्रेश्ट का और अपनी कमर का ब्रेश्ट का अब यहां से भी चोथा हिस्सा कमर का और उसमें आप डेड़ इंच ज़्यादा ले लीजिए तो मैं यहां से नॉइज ले रही हूं साथ पे मेरी फिटिंग होगी और अपनी हिप का और ब्रेश्ट का बराबरी होता है अब इन तीनों पुइंटों को मैं इस तरीके से ऐसे गोलाई में मिला दूँ की और जो हमारा देखेत जो मार्जन है वह हमारा इसी के अंदर है आपको पता है वह तो मार्जन मैंने इसी के अंदर ले र snapshot है अब यहां से सीध़ा बसे कट होगा यहां से हम गोलाई दे देंगे इसमें ऐसे यह हो गई हमारी बैक के लिए गोलाई और जो फ्रंट के लिए गोलाई होगी वो ऐसे एक इंच से होगी और आदा इंच तीरा हम डाउन कर देंगे आर्म होल वाली साइड से और कुछ निकरना बस इसकी कटिंग कर देंगे सोल्डर से ही कटिंग करना स्टार्ट करेंगे और चार फोल्ड में हैं मैं फिर से बता रही हूं चाकि बैक और फ्रंट दोनों पार्ट इक साथ निकल जाए लेकिन जो हमारी साड़ी है उसमें से हम जो हमारा बैक पार्ट है उसको तो हम हाप में मतलत जो हाप बू बूटी में रखेंगे जो पलु वाला एरिया है उसमें ही रखेंगे क्योंकि पलु वाले एरिया में काफी अच्छी बूटी है तो उन्हीं के हिसाब से हम रखेंगे और इसको मैं नीचे तक कट कर लूगे जो और यहां पे कट लगा लेंगे लिए फ़ाली साइड को नीचे तक किसे पूरा कट कर देंगे तो यह कट हो गया है अब आगे और पीछे के पड़ों को अलग-अलग करके और साड़ी के उपर बिछाएंगे जो हमारी साड़ी है तो देखेंब कि यह जो बुटी वाली साइड है वहाँ मैं आगे वाले पर दे को विछाऊंगे क्यूंकि मैं इसे फुल बुटी में लंगी और हाप बुटी में लंगी मैं जो हमारा पीछे हाप में है पीछे वाला पर्दा होगा और बस इसी तरीके से कटिंग कर लेंगे जैसे जैसे ड्राफ्टिंग आई हुई है ऐसे ही इसकी कटिंग कर देंगे देखिए बिल्कुल उसी के अकॉर्डिंग हम कटिंग कर रहे हैं इसकी और दूसरी साइड से भी हम ऐसे ही बिछा के करेंगे कटिंग अगर हम इस तरीके से ओपन करके कटिंग करते हैं तो कटिंग अच्छे से होती है और कपड़ा भी ज़्यादा वेश्ट नहीं होता और पीछे बाले को भी हम सेम ऐसे ही कटिंग कर लेंगे पिर हमने आपको फश्ट में दिखाई दिये हैं और इसका जो गला बनेगा पूरी जो सिलाई होगी वो हम अगली बार आपको अच्छे से सिखा देंगे तो पीछे बाले पार्ट को भी हम ऐसे ही कट करेंगे जैसे हमने ये आगे वाला कट किया है तो देखिए ये पीछे बाला पार्ट है मेरा पीछे बाले में हाप में आएंगी बूटी जैसे कि हमने बताए और इसको भी सेम ऐसे ही हमने कट कर लिया है जैसे हमने आगे वाले को कट करके दिखाये था अलग-अलग पार्ट में हमने कट किया है यह पूरा प्लेन में रहेगा और यह थोड़ा सा उसमें रहेगा बस बूटी इसमें आधे बैंगी इस तरीके से यह देखिए यह इसका अस्तर हो जाएगा तो कटिंग होने के बाद इस तरीके से दिखाई देगा